तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका मैंने एक थ्री डी रिप्रेजेंटेशन तैयार किया है, तो ये देख सकते हो यहाँ पे। तो हमारा फर्स्ट पार्ट इसमें सेक्शन क्या है, तीन पार्ट्स में डिवाइड होने वाला है क्योंकि इरेगुलर शेप है। तो मैं इसे क्या करूँगा, तीन पार्ट्स में डिवाइड करता हूँ। फर्स्ट पार्ट, ये हमारा सेकंड पार्ट और ये थर्ड, तीसरा पार्ट। फर्स्ट पार्ट में क्या है, हमारा पहला एरिया क्या होने वाला है, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि हंड्रेड बाय टेन, ये हमारा पहला एरिया है। दूसरा क्या है, ये टोटल लेंथ है इसकी यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हमारा दूसरा यहाँ से यहाँ तक जो एरिया आ रहा है, मतलब ये टोटल इस, इस लेंथ के हिसाब से करस्पॉन्डिंग टू दिस लेंथ, ये टोटल एरिया हमारा इसका लेंथ क्या है वन एटी, और इसकी यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ हमें दी है वो कितनी है एट, तो ये सब एम एम में है वैसे। और तीसरा जो पार्ट है उसका टोटल हमें कहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है वो है हंड्रेड, और वो यहाँ से यहाँ तक कितना है वो है हमारा टोटल दस एम एम। अब यहाँ पे क्या है, कुछ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन लगता है कि ये टोटल, अ, वन एटी है, ये एट एम एम कितने से, तो ये हंड्रेड में से एट माइनस होगा, वो नहीं होने वाला। उसका भी एक रीज़न बताता हूँ कि ये जो हम ले रहे हैं, ये यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा सेकंड सेक्शन होता है, वो थर्ड वाले, आ, कहाँ से चालू होता है, यहाँ से, ये जो पार्ट्स में ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक है, इसलिए थर्ड पार्ट जो है तीसरा, उसमें टोटल लेंथ आ जाती है हंड्रेड। तो इसके साथ हम आई होप इससे कंसेप्ट अंडरस्टूड हो गया होगा कि ये कैसे दिखेगा। तो ये कुछ ऐसा शेप ड्रॉ होता है थ्री डी में, इसे देख सकते हो। तो इसे अब हम क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, सॉल्यूशन की ओर। हमें कैलकुलेट करना है moment of inertia about Y Y axis, ये वाले सेक्शन के लिए। वो कैसे करते हैं, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारा आता है कैलकुलेशन ऑफ एक्स, जिससे के लिए हमें वाई की एरिया फाइंड करने की जरूरत है और उसे ए वन मार्क्स से, एक मार्क्स से, टोटल ये चार मार्क्स का क्वेश्चन है। तो पहले देखते हैं एरिया। तो एरिया क्या है फर्स्ट शेप का, जैसे मैंने बताया था फर्स्ट शेप का एरिया है hundred by ten, very easy, hundred by ten. दूसरा वाला शेप का एरिया क्या है, टोटल ये वन एटी है, तो one eighty by eight, one eighty by eight, hundred by ten तो ऑब्वियसली थाउजेंड आ जाता है। वन एटी बाई एट यहाँ पे मैं करके भी बताता हूँ, वन एटी बाई एट इसे मैं बंद करता हूँ। तो हमारा आंसर आता क्या है, वेरीफाई करके चलना पड़ता है क्योंकि ये कई बार प्रिंटिंग मिस्टेक भी होती है। वन थाउजेंड फोर हंड्रेड। नेक्स्ट हमारा आता है यहाँ पे हंड्रेड बाय टेन, हमारा हंड्रेड बाय टेन कितना हुआ, वन थाउजेंड। नेक्स्ट क्या है, हमें एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री कैलकुलेट करने हैं। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जैसे आ, पुराने क्वेश्चन जो था पहला वाला, उसमें हमें वाई कैलकुलेट करना था। ज़्यादातर क्वेश्चन में वाई ही होता है, क्योंकि हमें ज़्यादातर क्वेश्चन जैसे ये वाला एग्जांपल इसे एक्स एक्स एक्सिस में कैलकुलेट हमने किया था, तो उसके लिए Y one, Y two, Y three calculate किया था। लेकिन ये वाले के लिए जो है X one, X two, X three calculate करना है। डिफरेंस क्या है, वाई जब हम कैलकुलेट करते हैं तब होता क्या है, हम वाई ऐसे वर्टिकली कैलकुलेट करते हैं, बॉटम से लेके सर्टन डिस्टेंस तक हमारा ये होता है वाई। एक्स में क्या होता है, एक्स में ऐसा नहीं होता है। एक्स में क्या होता है, जो फर्स्ट शेप है उसके बॉटम से लेके, मतलब डिपेंडिंग ऑन कौन सा वाला शेप है, जैसे फर्स्ट शेप के लिए उसके बॉटम से लेके हॉरिजॉन्टली टॉप तक, मतलब हॉरिजॉन्टली बॉटम से टॉप तक कैसे देखेंगे वो भी बताता हूँ। ये सर्टन शेप तो हमारे यहाँ से हो जाएगा हॉरिजॉन्टली एक्स। यहाँ पे इसे मैं थ्री डी में बताता हूँ, तो ये हमें कुछ ऐसा दिखेगा, जो हमारा वाई रहेगा ये हमारा ऐसा रहेगा। वाई जब कैलकुलेट करेंगे तो ये ऐसे कैलकुलेट करना पड़ेगा, और जब एक्स कैलकुलेट करेंगे तो एक्स एक्सिस का प्लेन फिर यहाँ से तो नहीं हो रहा, मैं मैन्युअली कर देता हूँ, तो ये ऐसे रहेगा एक्स एक्सिस का कैलकुलेट करते वक्त। तो यहाँ हमें देखते हैं कि एक्स वन कैसे कैलकुलेट करते हैं। एक्स वन किसके लिए हुआ, जो पहला शेप है ये वाला हंड्रेड बाय टेन का, उसके लिए एक्स वन। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले क्या आता है, टोटल डिस्टेंस। तो हमें एक डिस्टेंस दिया है यहाँ पे फोर्टी सिक्स, ये दिख रहा होगा, और हमारा टोटल डिस्टेंस कितना दिया है हंड्रेड। तो यहाँ पे तो हमें इस फोर्टी सिक्स को ऐड करना है, जो भी हमारा टोटल डिस्टेंस है डिवाइडेड बाय टू, मतलब हाफ द डिस्टेंस जो आएगा हमारा उसके साथ हमारा फोर्टी टू, फोर्टी सिक्स ऐड होने वाला है। तो यहाँ पे देखते हैं forty six plus hundred by two कितना आता है, फिफ्टी। फिफ्टी प्लस फोर्टी सिक्स हमारा होता है नाइन्टी सिक्स एम एम। अब नेक्स्ट है एक्स टू। एक्स टू का भी वही सेम चीज़ है, जो भी हमारा टोटल डिस्टेंस है उसी के साथ फोर्टी सिक्स ऐड करना है। अब ये टोटल डिस्टेंस कितना है, तो टोटल डिस्टेंस हॉरिजॉन्टली, नॉट ये वर्टिकल डिस्टेंस नहीं, टोटल डिस्टेंस जो होगा वो होगा हमारा हॉरिजॉन्टली, यानी कि टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है एट, ये देख सकते हो एट एम एम यहाँ पे लिखा हुआ है। तो हम देखते हैं यहाँ पे टोटल डिस ये रहा forty six plus eight by two, जो कि हमारा एट बाई टू फोर आता है, तो फोर्टी सिक्स प्लस फोर हो जाता है फिफ्टी एम एम। अब नेक्स्ट क्या है एक्स थ्री।
जो थर्ड हमारा ऑब्जेक्ट है या शेप बोल लो उसको, तो बॉटम से लेके टोटल डिस्टेंस का 50 है, तो total distance by two plus zero, D by two total distance जो आएगा इसका बाय टू प्लस जीरो अगर करते हैं तो हंड्रेड प्लस टू जो करेंगे वो हमारा आएगा 50। तो देख सकते हो हमारा 50 आ चुका है। नेक्स्ट हमें कैलकुलेट करना है एक्स बार। अब यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा इसे छोटा कर दिया है, लेकिन मैं जूम इन करके बताता हूँ। यहाँ पे एक्स के ऊपर एक टोपी है जो रिप्रेजेंट करती है एक्स बार को। तो यहाँ पे जब खुद से लिखोगे तो एक थोड़ी सी से टोपी दे देना यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या आता है एक्स बार का formula A one X one plus X A two X three plus A N X N आता है वैसे, क्योंकि एन का क्या मतलब है इन्फिनिटी तक जितने भी हमारे एरियाज है उतने। तो सिंस तीन एरिया है तो हमारा क्या होगा A one X one A one into X one plus A two into X two plus A three into X three divide by कितने एरियाज है तीन एरियाज है, तो A one plus A two plus A three. तो हमारा पहला एरिया क्या आया था, अब बस वैल्यू पुट करने का काम है। यहाँ पे हम देखते हैं पहला एरिया था वन थाउजेंड हमारा ए वन। अब नेक्स्ट क्या है, तो हमारा पहला एरिया हो गया वन थाउजेंड, एक्स वन क्या है नाइन्टी सिक्स। नेक्स्ट हमारा ए टू क्या है यहाँ पे one thousand four hundred, X two क्या है फिफ्टी एम एम, तो हमारा फिफ्टी। नेक्स्ट क्या है ए थ्री जो कि है वन थाउजेंड एम एम। ये एरिया वैसे एम एम स्क्वायर में आता है और X one X two X three M M में आते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक्स थ्री क्या है फिफ्टी एम एम, तो देख सकते हो फिफ्टी एम एम और ये नीचे सारे एरियाज। जब हम इसे कैलकुलेटर में डालेंगे जो कि मैं डालूंगा, थोड़ा सा पॉज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर आता है sixty three point thirty seven जो कि यहाँ पे करेक्ट है। तुम इसे मैंने कैसे डाला है वो देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। तो इसके बाद हमें नेक्स्ट क्या कैलकुलेट करना है, आई एक्स एक्स हमें कैलकुलेट करना है। तो ये मैं इसे क्लोज करता हूँ। कैलकुलेटिंग ऑफ आई एक्स इसके लिए हमें तीन चीज़ें लगती है, एच वन एच टू और एच थ्री। तो इसलिए क्योंकि हमारे तीन शेप्स हैं। अब एच वन एच कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैं बताता हूँ। तो एच कैलकुलेट करने का फॉर्मूला जो होता है वो होता है X bar minus X N. जो भी हमारा एन क्या रिप्रेजेंट करता है, एक दो तीन चार पाँच, जो भी हमारे नंबर से वो नंबर उसी के हिसाब से एच एन के लिए, मतलब जो भी हम एक्स एन के लिए कैलकुलेट करें, मान लो फॉर एग्जांपल एक्स वन के लिए कैलकुलेट करेंगे तो एच वन मिलेगा, एक्स टू के लिए कैलकुलेट करेंगे तो एच टू मिलेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट जो हमें एक्स वन कैलकुलेट करना है, सॉरी एच वन, उसके लिए फॉर्मूला आता है X bar minus X one. अब यहाँ पे उल्टा क्यों लिखा है वो भी बताता हूँ। जो हमारा एक्स बार जो आया हुआ है sixty three point thirty seven M M, हमारा एक्स वन क्या है नाइन्टी सिक्स एम एम। तो यहाँ पे अगर हम 63 में से 93 माइनस करेंगे तो आंसर निगेटिव आता है, इसलिए ऐसे इसे लिखा गया है, क्योंकि हम निगेटिव जो वैल्यू है वो डाल नहीं सकते एच वन के लिए, तो इसलिए हमारा 96 माइनस sixty three point thirty seven अगर करेंगे तो हमारा thirty two point sixty three M M आता है। नेक्स्ट हमारा एच टू का भी सेम, एच टू कितना है, एक्स टू कितना है हमारा 50, सो sixty three point thirty seven minus fifty अगर करते हैं तो थर्टीन पॉइंट थर्टी सेवन हमारा आंसर आ जाएगा। सेम एच थ्री के लिए तो हमारा एक्स थ्री भी सेम आया तो फिफ्टी एम एम आए, ये भी इस हिसाब से हो जाता है। तो नेक्स्ट हमारा है यहाँ पे calculation of I X X, लेकिन यहाँ पे हमें क्या कैलकुलेट करना है, moment of inertia about Y Y. तो मतलब हमें आई वाई वाई कैलकुलेट करने के लिए क्या क्या लगेगा, तीन चीजें लगेंगी। और वो इसलिए क्योंकि आई एक्स एक्स जो होगा, सॉरी आई वाई वाई, वो तीन जगहों से आएगा। ये तीन, सॉरी तीन शेप्स के लिए। ये फर्स्ट शेप का आई वाई वाई हो जाता है, ये वाला जो शेप है सेकंड उसका भी जो है आई वाई वाई हो जाता है, I Y Y two, I Y Y one, और ये थर्ड शेप का आई वाई वाई थ्री। तो ऐसे तीनों को जब हम ऐड करेंगे, एडिशन जब करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें मिलेगा आई वाई वाई टोटल। तो हमें टोटल वैल्यू चाहिए यहाँ पे, इसलिए इन तीनों को ऐड करना पड़ेगा। तुम इंडिविजुअली भी कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि क्या है कि जब हम इतना बड़ा अपने कैलकुलेटर पे डालते हैं तो गलती होने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो अगर तुम इसे आई वाई वाई को इंडिविजुअली कैलकुलेट कर दिया, आई वाई वाई टू को इंडिविजुअली कैलकुलेट कर दिया और थ्री को इंडिविजुअली कैलकुलेट कर दिया और फिर उनकी वैल्यू को अगर ऐड किया तो भी ये चलता है, या फिर सभी को एक साथ भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसे मैं सभी को एक साथ कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। तो इसे थोड़ा सा पॉज कर लेते हैं टाइम सेव करने के लिए। तो अगर तुम इसे कैलकुलेटर पे पूरा का पूरा डालोगे तो एक एरर आएगी, इसे मैं कंटिन्यू करूँगा। जैसे थाउजेंड डालने जाऊँगा ये लास्ट वाली वैल्यू, तो ये कंटिन्यू ही हो पाएगा क्योंकि कैलकुलेटर इतना बड़ा इक्वेशन हैंडल नहीं कर सकता। इसके लिए एक काम कर सकते हैं, पहला वाला जो है आई वाई वाई वन इसे के हम कैलकुलेट करेंगे, उसकी वैल्यू लिखेंगे, सेकंड वाले की और थर्ड वाले की लिखेंगे। तो इसे मैं ऑलरेडी इसे बना के रखा है मैंने, तो इसे इरेज कर देता हूँ। वन एटी, वन सिक्सटी, इसे मैं जैसे एंटर करता हूँ, अब जो वैल्यू आएगी इसे मैं ई एन जी कर देता हूँ और यहाँ पे उस वैल्यू को लिख देंगे one point eighty nine into ten raise to the power six. किसका है, आई वाई वाई वन का। अब नेक्स्ट हम कैलकुलेट करते हैं आई वाई वाई टू। तो यहाँ पे कैलकुलेटर पे स्टेप्स भी देख सकते हो, मैंने इसे कैसे कैलकुलेट किया है।
तो यहाँ पे जो है हमारा आई वाई वाई टू कितना आता है, two sixty five point zero eight into ten raise to the power three. इसके बाद हमारा आखिरी रहता है, इसका स्टेप्स भी देख सकते हो यहाँ पे मैंने कैसे किया है। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे स्टेप्स कैलकुलेटर में पुट किया। अब लास्ट वाला देखते हैं। तो लास्ट वाला हमारे यहाँ पे आता है, आ, इसे मैं स्टेप देख सकते हो, पहले स्टेप दिखा देता हूँ। तो ये इसके स्टेप्स जो मैंने कैलकुलेटर पे डाले थे, इसे एंटर करने के बाद ई एन जी प्रेस करते हैं और हमारा वैल्यू आता है आई वाई वाई थ्री का, वो आता है one point zero one into ten raise to the power six. अब हमें क्या करना है, इन सभी को जो है ऐड कर लेना है और जो आई वाई वाई जो आएगा, आई वाई वाई टोटल, जिसे हम सिर्फ आई वाई वाई कहेंगे, तो यहाँ पे वो क्या होता है देखते हैं। इसे मैं इरेज करता हूँ, one point eighty nine into ten raise to the power six plus हमारा यहाँ पे आता है two sixty five point zero eight, लेकिन ten raise to the power three, ये वाला important, ten raise to the power कितना होता है, प्लस हमारा आता है one point zero one into ten raise to the power six. तो हमारा यहाँ पे आंसर आता है थ्री पॉइंट सिक्सटीन, जो थोड़ा सा आ, कम आ, आ रहा है इससे, क्योंकि हमने पूरा का पूरा वैल्यू नहीं लिया था, लेकिन डेसिमल का एरर कोई बड़ी चीज़ नहीं होती। तो हमारे आंसर यहाँ पे आ जाता है इसी के साथ। और आ जाने से पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और ये जो सब्जेक्ट है इसका मैं सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाला हूँ, ये पर्टिकुलर एग्जाम पेपर के लिए, क्वेश्चन पेपर के लिए। तो इसके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है जिसका लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो सेव कर लेना। और एक और चीज़, अगर कोई डाउट आए तो कमेंट में लिख देना, मैं उसे सॉल्व कर दूंगा रिप्लाई में। Thank you for watching and see you in the next one.